होता क्या है? मास अपॉन वॉल्यूम। या फिर या फिर याद रखना कि मास को अपन क्या लिख सकते हैं? डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो मान लो कोई तुम्हें पूछे कि मेरे पास ये एक छोटा सा मास है जिसका वॉल्यूम है डीवी और इसकी डेंसिटी है रो, तो मेरे पास एक छोटा सा मास क्या, मेरे पास एक छोटा सा वॉल्यूम है डीवी जिसकी डेंसिटी है रो, तो बताओ इसका छोटा सा मास क्या होगा? तो छोटा सा मास क्या होगा? डेंसिटी इंटू छोटा सा वॉल्यूम, है ना। तो लिख लो अपनी कॉपी में, ये इक्वेशन आगे जाके अभी बहुत काम आएगी। dm equal to rho dV, छोटा सा mass is equal to density into छोटा सा वॉल्यूम, लिख लो अपनी कॉपी में। तो डेंसिटी बेसिकली होता क्या है? डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास को आप क्या लिख सकते हो? मास को आप लिख सकते हो डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो छोटे से मास को आप क्या लिख सकते हो? छोटा सा मास हो जाएगा डेंसिटी इंटू छोटा सा volume, dm equal to rho dV. ये इक्वेशन आगे अपन बहुत जगह यूज करेंगे, इसलिए इसको याद रखना, dm is equal to rho dV, ठीक है। अच्छा, अब एक और टॉपिक मैंने जो लास्ट क्लास में पढ़ाया था, मैं वापस रिवाइज करा रहा हूं। देखो, मान लो कि तुम्हारे पास कोई पाइप है, ठीक है, और मान लो कि इस पाइप के यहाँ पे कोई प्लेट है, ठीक है, और मान लो कि तुम इस प्लेट पे प्रेशर लगाते हो पीवी, और मान लो कि आपकी ये जो प्लेट है, मान लो ये प्लेट आपने प्रेशर लगाया तो ये प्लेट मान लो यहाँ से यहाँ पे आ गई, और मान लो कि ये जो बीच वाला वॉल्यूम था, मान लो ये वॉल्यूम था डीवी, तो आपने वर्क कितना किया? आपने वर्क क्यों किया? आपका वर्क का फॉर्मूला हो जाएगा आपने कितना प्रेशर लगाया इंटू कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया। तुम्हें ये फॉर्मूला याद रखना है। जैसे मान लो कोई तुम्हें पूछे कि कोई पाइप है, ठीक है, और मान लो कि मैंने इस पाइप पे, मान लो इस पाइप की एक साइड का एरिया है ए, मान लो मैंने यहाँ पे प्रेशर लगाया पी, और मान लो कि ये प्लेट यहाँ से यहाँ पे आ गई, तो यहाँ पे बीच में जितना भी फ्लूइड था, देखो आपने प्लेट पे धक्का लगाया तो प्लेट यहाँ से यहाँ पे आ गई, तो बीच में जितना भी फ्लूइड था वो कहाँ चला गया? वो आगे खिसक गया होगा। तो मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ आपने कितना वर्क किया, तो वर्क का फॉर्मूला होगा आपने कितना प्रेशर लगाया इनटू आपने कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया। तो वर्क का फॉर्मूला कितना आ जाएगा? P into we. P मतलब आपने कितना प्रेशर लगाया, वी मतलब आपने कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया। तो वर्क का फॉर्मूला होता कितना है? P into we. एक तो ये फॉर्मूला लिख लो अपनी कॉपी में, टॉपिक लिख लो वर्क डन बाय प्रेशर। अगर तुमने वो क्लास मिस करी हो तो वर्क डन बाय प्रेशर का फॉर्मूला लिख लो अपनी कॉपी में। वर्क डन बाय प्रेशर का फॉर्मूला P into we लिख लो अपनी कॉपी में एक बार। तो आपने कितना प्रेशर लगाया इंटू कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया।
Work done by pressure ठीक है, अब तीसरा वाला अगला टॉपिक जो मैं रिवाइज करा रहा हूँ, उसको एक बार तुम ध्यान से देखना। सपोज़ करो कि मेरे पास ये एक पाइप है, ठीक है, मान लो कि मेरे पास ये एक पाइप है और मान लो कि इस पाइप के दो प्लेट लगी हुई है। मान लो एक प्लेट यहाँ पे लगी हुई है और मान लो एक प्लेट यहाँ पे लगी हुई है। मान लो इस प्लेट का एरिया A1, इस प्लेट का एरिया A2, ठीक है। और मान लो कि इन दोनों प्लेट्स के बीच में, सपोज़ करो कि इन दोनों प्लेट्स के बीच में कोई फ्लूइड भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है? इन दोनों प्लेट्स के बीच में मान लो कोई फ्लूइड भरा हुआ है। अब तुम एक चीज़ ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। मान लो कि मैं नीचे वाली प्लेट को धक्का मार के यहाँ लेके आता हूँ इस जगह, तो ये बीच का जितना भी फ्लूइड था वो कहाँ चला जाएगा? ऊपर। तो ऊपर वाली प्लेट भी कहाँ आ जाएगी? आगे आ जाएगी। तो याद रखना, मान लो कि ये वाला वॉल्यूम V है, तो ये वाला वॉल्यूम भी कितना होगा? V होगा। क्यों? क्योंकि अगर आपने नीचे वाली प्लेट को आगे खिसकाया तो होगा क्या, यहाँ पे बीच में जितना भी लिक्विड है वो सारा का सारा का चला गया ऊपर, लेकिन ऊपर चला गया तो होगा क्या, ऊपर वाली प्लेट आपकी आगे आ गई। तो नीचे वाली प्लेट को अगर आपने आगे खिसकाया तो आपकी ऊपर वाली प्लेट भी क्या आ जाएगी? आगे आ जाएगी। लेकिन याद रखना, नीचे जितना जितना फ्लूइड आपने कम किया, नीचे जितना फ्लूइड आपने कम किया, उतना का उतना फ्लूइड कहाँ पहुंचेगा? ऊपर पहुंचेगा, है ना। उतना का उतना ऊपर फ्लूइड कहाँ पहुंचेगा? ऊपर पहुंचेगा। याद रखना इस चीज़ को। अगर मान लो नीचे से आपने दो मीटर क्यूब कम किया तो वो जाएगा कहाँ? वो सारा का सारा दो मीटर क्यूब कहाँ आ जाएगा? आगे। तो आपकी ऊपर वाली प्लेट कहाँ पे आ जाएगी? ऊपर वाली प्लेट आपकी आगे आ जाएगी, है ना। इस चीज़ को याद रखना, ये आपकी इक्वेशन ऑफ़ कंटिन्यूटी है कि अगर नीचे से आपने दो मीटर क्यूब कम किया तो ये दो मीटर क्यूब ऊपर चढ़ जाएगा, तो ऊपर वाली प्लेट कहाँ पे आ जाएगी? आगे आ जाएगी। तो कोई तुम्हें पूछे कि मैंने यहाँ पे दो मीटर क्यूब कम किया तो वो कहाँ गया, तो आपको बोलना है कि भैया आपने नीचे वाली प्लेट को आगे खिसकाया तो अपनी ऊपर वाली प्लेट भी आगे आ गई, और यहाँ पे कितना फ्लूइड आ गया? दो मीटर क्यूब। इस कंसेप्ट को तुम्हें याद रखना है, ठीक है। तो अगली स्लाइड का फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, अब तुम सब ध्यान से उसको समझना। सपोज़ करो कि हमारे पास एक पाइप है, मान लो हमारे पास एक पाइप है इस तरीके से। मान लो इस पाइप के यहाँ पे कोई प्लेट है, इस पे मैं प्रेशर लगा रहा हूँ P1, और मान लो कि यहाँ पे एक और प्लेट है, मान लो इस पे मैं प्रेशर लगा रहा हूँ P2, और मान लो कि P1 P2 से बड़ा है, P1 किससे बड़ा है? P2 से बड़ा है। तो आप मुझे बताओ, सपोज़ करो कि इन दोनों प्लेट्स के बीच में यहाँ पे फ्लूइड भरा हुआ है, ठीक है। मान लो कि मैं इस प्लेट को यहाँ से यहाँ शिफ्ट करता हूँ, इस जगह, क्योंकि P1 बड़ा है P2 छोटा है, तो मान लो ये वॉल्यूम V है, तो आप मुझे बताओ कि नीचे वर्क कितना हुआ होगा। नीचे वर्क हुआ होगा प्रेशर इंटू आपने कितना वॉल्यूम आगे खिसकाया और आगे पॉजिटिव लगाना। क्यों? क्योंकि देखो आपने प्रेशर लगाया भी इधर और आपकी प्लेट भी इधर गई है ना, तो आपने जहाँ फोर्स लगाया वही डिस्प्लेसमेंट है, तो वर्क पॉजिटिव। लेकिन अब यहाँ पे देखना क्या होगा, अगर आपकी ये प्लेट आगे गई तो ये वाली प्लेट कहाँ पे आ जाएगी, उधर की तरफ। तो ध्यान से देखो, आप प्रेशर लगा रहे हो इधर, लेकिन आपकी प्लेट आ रही है उधर। और मैंने तुम्हें क्या कहा था, यहाँ पे जितना वॉल्यूम कम होगा उतना ही वॉल्यूम ऊपर पहुंचेगा। तो यहाँ पे कितना वॉल्यूम पहुंचेगा, वी। तो पॉइंट नंबर टू पे वर्क कितना हुआ, माइनस पी टू we. क्यों? क्योंकि आप फोर्स तो ऐसे लगा रहे हो पर डिस्प्लेसमेंट ऐसे, तो यहाँ पे नेट वर्क कितना हुआ, नेट वर्क यहाँ पे हुआ P one V minus P two V, या फिर आप we common ले लो तो ब्रैकेट में आ जाएगा P one minus P two. लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो net work done in a pipe. Topic लिखो net work done, net work done in pipe. A pipe के अंदर नेट वर्क कितना होता है। देखो नीचे हाई प्रेशर है, ऊपर लो प्रेशर है, तो याद रखना आपका जो फ्लूइड होता है ना वो हमेशा हाई प्रेशर से कहाँ जाता है, लो प्रेशर की तरफ जाता है। लिख लो, और इसमें आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो यार, कोई भी डाउट है, मानद, यश, चारू, कोई डाउट है तो पूछो। अपने घर में भी पता ऐसे ही होता है, अपने घर में पता है, अपने घर पे नीचे जैसे वो होती है ना, कई लोगों के घर में जो ट्यूबवेल होती है, तो नीचे ट्यूबवेल से तो वो पानी निकाल लेते हैं, फिर ऊपर आपके घर में टंकी होती है, तो यहाँ पे अपन क्या लगाते हैं, यहाँ पे अपन मोटर लगाते हैं। तो मोटर क्या करती है, नीचे हाई प्रेशर होता है, ऊपर लो प्रेशर होता है, तो पानी अपने आप ऊपर भाग जाता है। तो मोटर क्या क्रिएट करती है, प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करती है। लिख लो अपनी कॉपी में, और कोई डाउट है इसमें तो पूछो, कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो यार। चारू कोई डाउट है, यश, मानद, कोई डाउट है तो पूछो।
नो सर क्लियर है।
ठीक है, तो एक क्वेश्चन तुम लोग सॉल्व करके बताओ, ये लिख लो नेट वर्क डन। कोई तुम्हें पूछे कि नीचे वाला वर्क पॉजिटिव क्यों लिया, क्योंकि भैया आपने प्रेशर भी इधर लगाया और प्लेट का डिस्प्लेसमेंट भी इधर है। तुम लोगों ने ये पहले भी नाइन्थ क्लास से पढ़ा होगा, when force and displacement are in same direction work will be positive. ऊपर ही ऊपर क्या हो रहा है, आप प्रेशर तो ऐसे लगा रहे हो लेकिन प्लेट इधर की तरफ आ रही है, तो यहाँ पे वर्क क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो नेट वर्क कितना हो गया, P one V minus P two V. आप we common ले लो तो ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, P one minus P two. तो देखो एक क्वेश्चन तुम सॉल्व करके बताओ। सपोज करो मैं तुम्हें बोलूं कि मेरे पास एक पाइप है, ठीक है, और मान लो कि इस पाइप के इधर मैं प्रेशर लगा रहा हूं, मान लो इधर मैं लगा रहा हूं 600 पास्कल, ठीक है, और मान लो कि इधर एक और पाइप है, और मान लो इधर से मैं लगा रहा हूं 200 पास्कल, ठीक है, और मान लो बीच में कोई फ्लूइड भरा हुआ है। तो मेरा क्वेश्चन ये है, find Net work to move, find net work to move two metre cube across the pipe. तो अगर मुझे इस पाइप के across two metre cube fluid move करना है तो आपको बताना है कि मुझे कितना वर्क करना पड़ेगा। सोचो क्या आंसर आएगा। एक तरफ से मैंने लगाया 600 पास्कल, एक तरफ से मैंने लगाया 200 पास्कल। तो एक बात तो पक्की है कि इधर वाला प्रेशर ज्यादा है, इधर वाला कम है। तो ये प्लेट तो इधर आएगी, ये प्लेट उधर जाएगी। तो आपको बताना है कि यहाँ पे नेट वर्क कितना हुआ। किसके लिए? मान लो कि मुझे दो मीटर क्यूब पानी यहाँ से मूव करना है अक्रॉस द पाइप, तो क्या आंसर आएगा? सोचो इसका, सोचो क्या आंसर आएगा। कितना होता है नेटवर्क? प्रेशर डिफरेंस इनटू आपको कितना वॉल्यूम मूव करना है। तो 600 में से 200 गए तो कितने बचे? 400 और 2, तो ये कितना आ जाएगा? 800 जूल। ये आपका आंसर है। जूल लगाना मत भूलना। चारों कोई डाउट है? यश कोई डाउट है तो पूछो, वरना अपन इस टॉपिक ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। तुम्हें ये समझ में आ गया नेटवर्क तो मैं आगे बढ़ता हूँ। तो नेटवर्क कैसे निकालते हैं? कितना प्रेशर डिफरेंस है इंटू कितना वॉल्यूम मूव करना है, ठीक है। अच्छा अब नेक्स्ट देखो, ये कोई डाउट है तो पूछो, डाउट नहीं है तो अपन आगे बढ़ जाते हैं। ओके, कोई डाउट नहीं है तो अब नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक लिखो, change in kinetic energy, change in kinetic energy across the pipe. Topic लिखो, change in kinetic energy across the pipe. अब तुम ध्यान से समझना, बहुत आसान है, कोई टफ टॉपिक नहीं है, बहुत आसान है। सपोज करो कि ये एक पाइप है, ठीक है, और मान लो कि इस पाइप में कोई फ्लूइड भरा हुआ है। मान लो कि ये जो पाइप है इसके अंदर मान लो कोई फ्लूइड भरा हुआ है, ठीक है, इस पाइप के अंदर क्या भरा हुआ है? कोई फ्लूइड भरा हुआ है। और मान लो कि इधर मैंने कोई प्लेट लगा रखी है, इधर भी मैंने कोई प्लेट लगा रखी है, ठीक है, और मान लो कि इस प्लेट का एरिया ए वन, इस प्लेट का एरिया ए टू। अब तुम सब ध्यान से सुनना, मान लो कि मैंने इस प्लेट को यहां से यहां पुश किया और मान लो कि ये वाला वॉल्यूम है वी, और मान लो कि अंदर जो डेंसिटी है वो है रो, ठीक है। तो आप मुझे बताओ इसका वॉल्यूम अगर वी है तो अगर नीचे वाली प्लेट को मैंने यहां से यहां मूव किया तो ये वॉल्यूम we है। तो मैंने तुम्हें अभी क्या कहा था कि ऊपर वाली प्लेट कहाँ आ जाएगी? आगे आ जाएगी, और ये वाला वॉल्यूम भी कितना होगा? वी होगा। मान लो कि नीचे फ्लूइड की Velocity v1 है, ऊपर Velocity v2 है, क्योंकि देखो अगर आप इस प्लेट को आगे लेके आओगे तो ऊपर वाली प्लेट आगे जाएगी, तो मान लो नीचे Velocity v1 है तो नीचे आपकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी at point one, half M V one square या फिर अपन क्या लिख सकते हैं? मास याद है? मैंने इस क्लास के शुरुआत में पढ़ाया था। मास होता है डेंसिटी इंटू वॉल्यूम तो half into rho into V into क्या हो जाएगा? We one square उसी तरीके से kinetic energy at point two कितना हो जाएगा? हाफ़ अभी मैंने तुम्हें क्या कहा था कि अगर नीचे जो प्लेट खिसकाई उसका वॉल्यूम we है तो ऊपर जो प्लेट आ गया ये वॉल्यूम भी कितना होगा? वी होगा। तो अगर वॉल्यूम सेम है तो मास भी क्या होगा? सेम होगा। तो इसका इसका काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा? Half into M into V two square और मास को अपन क्या पुट कर सकते हैं? Density into volume into V two square तो अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि जब आपका फ्लूइड नीचे से ऊपर आया तो बताओ काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज हुआ? तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा? Kinetic energy at two minus kinetic energy at one तो ध्यान से देखो, इन दोनों फॉर्मूले में हाफ़ रो we common है तो ब्रैकेट में क्या आ जाएगा? V two square minus V one square लिख लो अपनी कॉपी में। लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले अपन ने क्या पढ़ा? नेटवर्क अब मैं तुम्हें क्या पढ़ा रहा हूँ? अब मैं तुम्हें यह पढ़ा रहा हूँ कि अगर किसी पाइप में मान लो पानी एक जगह से दूसरी जगह जाता है, पानी क्या मान लो कोई फ्लूइड तो बताओ काइनेटिक एनर्जी कितना चेंज होती है। तो मान लो नीचे जो फ्लूइड जा रहा है वो Velocity v1 का है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? Half m v one square और मास को मैंने क्या लिखा? Density into volume into v one square और मास डेंसिटी वॉल्यूम ठीक है? ये फ्लूइड जब ऊपर गया, मान लो तब इसकी Velocity v2 है तो ऊपर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? Half m v two square मैंने यहाँ पे भी एम ही लिखा, उसका रीजन क्या है? उसका रीजन यह है कि नीचे जितना वॉल्यूम कम हुआ, उतना का उतना वॉल्यूम ऊपर पहुँचा तो इसलिए जितने जितना मास नीचे कम हुआ, उतना का उतना मास ऊपर पहुँचा, क्योंकि मास बेसिकली होता क्या है? डेंसिटी इंटू वॉल्यूम तो V बराबर है तो m भी बराबर ही होगा। तो वापस मैंने m को क्या पुट करिया? Half rho v into v two square और चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या होगा? Final kinetic energy minus initial मतलब ऊपर कितनी है माइनस नीचे कितनी है। ध्यान से देखो, दोनों में हाफ़ रो वी और हाफ़ रो we common है। तो कॉमन निकाला ब्रैकेट में क्या आया? V two square minus v one square लिख लो अपनी कॉपी में। लिख लो। मानत कोई डाउट है? चारू कोई डाउट है तो पूछो यार। पूछो पूछो। कोई भी डाउट है तो। यश कोई डाउट है? मानत हीरो कोई डाउट है तो पूछ ले।
ओके चारों कोई डाउट है क्या? देख, नीचे मैंने काइनेटिक एनर्जी निकाली, ऊपर मैंने काइनेटिक एनर्जी निकाली, और मेरा क्वेश्चन है कि बताओ नीचे से ऊपर में कितना चेंज हुआ? इस डेल का मतलब क्या होता है, कितना चेंज हुआ? तो ऊपर कितनी है माइनस नीचे कितनी है, बस ये आ गया। ठीक है? अच्छा एक तो ये फॉर्मूला भी तुम याद रखना, कौन सा? चेंज इन काइनेटिक एनर्जी का। अब आगे बढ़ने से पहले एक बेसिक वापस बता देता हूँ। देखो, तुम्हें याद है, तुम्हें नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा होगा, अगर कोई भी मास एम है और मान लो वो एच हाइट पे पड़ा है, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाती है? एम जी एच, यही होती है पोटेंशियल एनर्जी। तो नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में, change in potential energy across pipe. तो एक पाइप के अंदर पोटेंशियल एनर्जी में कितना चेंज आएगा, सबसे आसान यही है। सपोज करो ये अपना पाइप है, ठीक है, ये अपना पाइप है, और मान लो कि यहाँ पे एक प्लेट है, और मान लो यहाँ पे एक प्लेट है, और मान लो कि बीच में कोई फ्लूइड भरा हुआ है, ठीक है, और मान लो कि इस फ्लूइड की डेंसिटी कितनी है, रो। अभी मैंने तुम्हें बताया, अगर मैं इस प्लेट को आगे लेके आऊं तो मान लो कि मैंने यहाँ पे we volume कम किया, तो ऊपर वाली प्लेट क्या आ जाएगी, ऊपर वाली प्लेट भी आगे आ जाएगी, और कितना वॉल्यूम आ जाएगा ऊपर, सेम we. तो मान लो कि ये वाली हाइट आपकी जीरो है, मान ली ये वाली जो हाइट है वो आपकी जीरो है, और इस पाइप का सेंटर जो है वो एच वन दूरी पे है, और मान लो ये वॉल्यूम we है और मास एम है, तो अभी नीचे पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, एम जी एच, और मास को अपन क्या पुट कर सकते हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, तो रो वी जी एच वन, क्योंकि इसकी हाइट कितनी है एच वन। और मान लो ऊपर वाले पाइप की जो हाइट है, मान लो वो एच टू दे रखी है, तो ऊपर आपकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, मास तो उतना ही है जी एच टू, मास को अपन क्या पुट करेंगे, रो वी जी एच टू, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, ऊपर कितनी है माइनस नीचे कितनी है, तो इसमें रो वी जी तो कॉमन आ जाएगा और ब्रैकेट में क्या आ जाएगा H two minus H one. लिख लो अपनी कॉपी में, और अब तक कोई डाउट है तो पूछो। मतलब मैंने क्या निकाला कि अगर किसी पाइप में मान लो लिक्विड का फ्लो हो रहा है, मान लो आपका लिक्विड नीचे से ऊपर जा रहा है, तो ऊपर कितनी पोटेंशियल एनर्जी है माइनस नीचे कितनी पोटेंशियल एनर्जी है, तो हम क्या निकाल रहे हैं, हम ये निकाल रहे हैं कि बेसिकली पोटेंशियल एनर्जी कितना चेंज हुई, तो ऊपर कितनी है माइनस नीचे कितनी है, तो रो वी जी तो कॉमन आ गया, ब्रैकेट में क्या आ गया H two minus H one. लिख लो, और कोई डाउट है अब तक तो पूछो।
कोई भी डाउट है तो पूछो। एक हाइट को आपको जीरो लेना पड़ता है, तो मान लो नीचे वाला पाइप एच वन हाइट पे है, ऊपर वाला पाइप एच टू हाइट पे है, तो नीचे एम जी एच वन, तो मास होता है rho V into G H one, ऊपर rho V into G H two, तो चेंज कितना हुआ, rho V G H two minus H one. अब तक कोई भी डाउट है तो पूछ लो, बस अब बर्नौली खत्म होने वाली है, तो मैं बस लास्ट स्लाइड में तुम्हें बर्नौली लिखवा दूंगा। कोई डाउट है अब तक तो पूछो। ओके, कोई डाउट है तो पूछो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो अब एक चीज तुम समझना, देखो फिजिक्स में आप एक चीज अच्छे से समझना, एक सेकंड ना बस वन मिनट। सपोज करो कि ये कोई बंदा है, मान लो इसके पास काइनेटिक एनर्जी है 200 जूल और मान लो इसके पास पोटेंशियल एनर्जी है 100 जूल, और मान लो मैंने थोड़ी देर के बाद देखा इसको, तो मैंने देखा कि यार इस बंदे के पास काइनेटिक एनर्जी है 400 जूल और इसके पास पोटेंशियल एनर्जी है मान लो 500 जूल। तो मेरा क्वेश्चन है कि बताओ इस पे कितना वर्क हुआ। तो एक चीज याद रखना, फिजिक्स में अगर किसी भी बॉडी की एनर्जी बढ़ती है या उसकी एनर्जी घटती है तो एनर्जी बढ़ और घट कब सकती है, जब उस पर वर्क होता है। तो अभी ये बंदा यहाँ पे है, देखो इसके पास टोटल एनर्जी कितनी है, 200 और 100 कितना हो गया, 300 जूल। अब जब ये बंदा यहाँ पे पहुंच गया, देखो अब इसके पास टोटल कितनी है, 500 और 400 कितना होता है, 900 जूल। तो याद रखना इस बॉडी पे वर्क कितना हुआ आप खुद मुझे बताओ। बाद में इसके पास 900 है, पहले इसके पास 300 है, मतलब इस पे कितने का वर्क हुआ होगा, इस पे वर्क कितना हुआ, 600 जूल। याद रखना अगर किसी भी बॉडी पे वर्क होता है ना तो उसकी काइनेटिक एनर्जी चेंज करती है और उसकी पोटेंशियल एनर्जी भी क्या करती है, चेंज करती है। तो लिख लो अपनी कॉपी में फॉर्मूला कि किसी भी बॉडी पे अगर वर्क होता है तो work is equal to change in kinetic energy plus change in potential energy, है ना। तो पहले इसके पास कितनी थी, 300, बाद में कितनी हो गई, 900। मतलब किसी ना किसी ने इसको एनर्जी दी होगी, और किसी भी बॉडी को एनर्जी कैसे देते हैं, जब उस पर अपन क्या करते हैं, वर्क करते हैं। तो इस बॉडी पे कितना वर्क हुआ कैसे निकालोगे, बाद में 900 पहले 300, तो कितना वर्क हुआ, 600। मतलब इसको कितनी एनर्जी मिली, 600 जूल की। और ये वर्क तो, और आप निकालोगे कैसे, तो वर्क होता क्या है, change in kinetic energy plus change in potential energy. लिख लो, ये one of the most important फॉर्मूले में से एक है, work is equal to change in kinetic plus change in potential. लिख लो।
जैसे इसका एक, एक, एक एग्जांपल तुम तुम सॉल्व करके बताओ। मान लो कि एक बंदा यहाँ पे, मान लो इसके पास काइनेटिक तीस जूल है और मान लो पोटेंशियल चालीस जूल है, और मैंने कुछ देर के बाद देखा तो ये बंदा यहाँ पहुँच गया, इसके पास काइनेटिक सत्तर जूल है और मान लो पोटेंशियल अस्सी जूल है। तो मेरा क्वेश्चन है कि बताओ इस आदमी पे कितना वर्क हुआ, कितना होगा सोचो। आदमी नीचे है तो काइनेटिक तीस, पोटेंशियल चालीस, आदमी ऊपर पहुँचा तो काइनेटिक सत्तर, पोटेंशियल अस्सी। मतलब यार एक बात तो पक्का है कि इस आदमी की एनर्जी बढ़ी, तो चेक करो कितनी बढ़ी, नीचे कितनी है चालीस और तीस सत्तर, ऊपर कितनी है अस्सी सत्तर डेढ़ सौ। मतलब इस आदमी को कहीं ना कहीं से तो एनर्जी मिली होगी, क्योंकि नीचे सत्तर है ऊपर डेढ़ सौ है, मतलब इस पे कितना वर्क हुआ, change in kinetic plus change in potential. Check करो काइनेटिक कितनी चेंज हुई, पहले तीस थी बाद में सत्तर हो गई, मतलब चालीस। चेंज करो पोटेंशियल कितनी चेंज हुई, पहले चालीस थी बाद में अस्सी हो गई, मतलब चालीस। तो आंसर कितना आया अस्सी जूल। मतलब इस आदमी पे कितना वर्क हुआ, अस्सी जूल का वर्क हुआ। कोई डाउट है तो पूछो। तो किसी भी बॉडी पे कितना वर्क हुआ कैसे निकालते हैं, चेक करो कि उसकी काइनेटिक कितनी चेंज हुई और चेक करो कि उसकी पोटेंशियल कितनी चेक हुई, दोनों को ऐड करो आपको वर्क मिल जाता है। ठीक है, तो बस अब लिख लो अपनी कॉपी में Bernoulli Principle. बस दो लाइन का है क्योंकि तुम्हें सब पता है अब। Bernoulli Principle, तो एक बात याद रखना, Bernoulli Principle के ब्रैकेट में लिख लेना कि ये किसको फॉलो करता है, Bernoulli Principle फॉलो करता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी प्रिंसिपल को। ठीक है, तो मैं तुम्हें अभी देखो, अब तक मैंने तुम्हें क्या पढ़ा है देखो, सपोज करो कि ये एक पाइप है और मान लो इस पाइप में नीचे की तरफ प्रेशर है P1 और मान लो ऊपर की तरफ प्रेशर है P2। मान लो नीचे जो फ्लूइड है उसकी Velocity v1, मान लो ऊपर जो फ्लूइड है उसकी Velocity v2। और सपोज करो कि नीचे वाला पाइप का सेंटर h1 height पे है और ऊपर वाला पाइप का सेंटर h2 height पे है। तो हमने तीन चीजें पढ़ी अब तक। नेट वर्क डन कितना हुआ, P1 minus P2 into V। Change in kinetic energy कितनी हुई, हाफ रो वी, और ब्रैकेट में क्या आया था V2 square minus V one square. और चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितना हुआ, रो जी वी, और ब्रैकेट में क्या आया था H two minus H one. और मैंने तुम्हें क्या सिखाया, अगर किसी भी बॉडी पे वर्क करते हो तो उसकी काइनेटिक एनर्जी चेंज करती है और उसकी पोटेंशियल एनर्जी चेंज करती है। बस ये सब चीजें यहाँ पे सब चीजें पुट कर दो तो नेट वर्क डन कितना आ जाएगा, P one minus P two into V, change in kinetic energy कितना आ जाएगा, हाफ रो वी, ब्रैकेट में क्या आएगा V two square minus V one square, और यहाँ पे क्या आ जाएगा रो जी वी, ब्रैकेट में क्या आएगा H two minus H one. ठीक है, अब ध्यान से देखो, V वी वी गया, ठीक है? सब वी चले गए, अब इनको ओपन कर दो। तो P1 one minus P two इधर क्या बचेगा? इस ब्रैकेट को ओपन करो तो half rho V two square और ये हो जाएगा minus half rho V one square plus rho g H two minus rho g H one. अब क्या करो देखो, यहाँ तक पहुँच गए। अब जितने भी माइनस माइनस वाले हैं या जितने भी टू टू वाले उनको एक तरफ़ ले लो, वन वन वाले को एक तरफ़ ले लो। तो P1 तो पहले से इधर ही था, प्लस, और यहाँ पे आपका आ जाएगा देखो, यहाँ पे आपका आ जाएगा P2 को उधर भेज दो और वन वन वाले को एक, एक सेकंड ना, P2 minus P one आ जाएगा। तो ये हो जाएगा तुम्हारा P1 plus half rho V one square, एक second just give me one minute, इस ब्रैकेट को just give me one minute. तो ये हो जाएगा half rho V one square और प्लस हो जाएगा तुम्हारा rho g H two minus rho g H one. अब क्या करो, इन वन वन वाले को एक तरफ़ ले लो, तो ये हो जाएगा P one plus half rho V one square plus rho g H one, इतना ही होगा क्योंकि देखो यहाँ माइनस है, इसको इक्वल टू के उधर भेजो प्लस हो जाएगा, और इस माइनस पी टू को उधर भेजो तो ये हो जाएगा P two plus half rho V two square plus rho g H two. और ये आपकी बर्नौली थ्योरम है, लिख लो अपनी कॉपी में, बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम ये पाँच नंबर की आती है। तो आपको नेट वर्क का फॉर्मूला लिख के बताना है उनको, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी लिख के बताना है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी लिख के बताना है, फिर आपको ये फॉर्मूला पुट करना है कि भैया कंजर्वेशन ऑफ़ एनर्जी प्रिंसिपल लगाया हमने, जितना वर्क किया थोड़ा बहुत काइनेटिक चेंज हुआ, थोड़ा बहुत पोटेंशियल, सारी वैल्यू पुट करो, वी से वी काटो, वन वन वाले को एक तरफ़ लेके आओ, टू टू वाले को एक तरफ़ लेके आओ, तो आपकी इक्वेशन क्या बनेगी, P one plus half rho V one square plus rho g H one equal to P two plus half rho V two square plus rho g H two. या फिर आप लिख सकते हो कि P plus half rho V square plus rho g H equal to क्या होगा, कांस्टेंट होगा। लिख लो अपनी कॉपी में, और इसमें आप कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, इसमें आप कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो बर्नौली थ्योरम में, क्योंकि ये पक्का आएगी और मैंने पूरी एक क्लास दी है इस पे, तो प्लीज यार बर्नौली थ्योरम गलत करके मत आना। कोई तुम्हें पूछे मान लो बर्नौली थ्योरम किस पर डिपेंड करती है, कंजर्वेशन ऑफ़ एनर्जी प्रिंसिपल पे, सिंपल एंड शॉर्ट, ठीक है। अब कोई डाउट है तो पूछो। लास्ट स्टेप कैसे आया? लास्ट स्टेप मतलब कौन सा वाला, ये वाला कि ये वाला, नीचे नीचे वाला, ये वाला क्या? हाँ कांस्टेंट मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ ये इक्वेशन कैसे आई। एक बार यहाँ तक लिख ले, फिर मैं बताता हूँ कि मैं ये ये मैंने कैसे लिखा। एक बार वहाँ तक लिख लो, मैं अभी अगली साइड में बता देता हूँ इसको।
देखो ये कैसे आया मैं तुम्हें बताता हूँ, देखो। ये लिखने दो एक बार, लिख लो। चारू लिख लो, यश लिख लो, और हो जाए तो मुझे बता देना। क्योंकि फ्री के चार पाँच नंबर है, मैं अभी भी तुम्हें बोल रहा हूँ। बर्नौली थ्योरम गलत करके मत आना। तो देखो मैंने ये लास्ट इक्वेशन कैसे लिखी, अब तुम समझना। तो बर्नौली क्या बोलता है? एक सेकंड ना just give me one minute तो देखो, बर्नौली थ्योरम के हिसाब से मान लो कोई पाइप है, मान लो ये पॉइंट नंबर वन, मान लो यहाँ प्रेशर P1 है, Velocity v1 है, हाइट h1 है। मान लो ये कोई पॉइंट नंबर टू, मान लो यहाँ प्रेशर P2 है, Velocity v2 है, हाइट h2 है। मान लो ये कोई पॉइंट नंबर थ्री, मान लो प्रेशर P3 है, Velocity v3 है, हाइट h3 है। तो बर्नौली थ्योरम क्या बोलती है? बर्नौली थ्योरम ये बोलती है कि पॉइंट नंबर वन पे बर्नौली कैसे लिखोगे? P1 plus half rho V one square plus rho g H one equal to point number two पे बर्नौली कैसे लिखोगे? P two plus half rho V two square plus rho g H two equal to point number three पे बर्नौली कैसे लिखोगे? P three plus half rho V three square plus rho g H three equal to मतलब अब किसी भी पॉइंट पे बर्नौली लिखो P plus half rho V square plus rho g H ये चीज़ हमेशा क्या रहेगी? ये चीज़ हमेशा क्या रहेगी? कांस्टेंट रहेगी। मतलब फ्लूइड में आप किसी भी पॉइंट पे इन तीनों चीज़ों को ऐड करो, आपका जो सम आएगा वो हमेशा एक ही होगा। इसलिए मैंने ये इक्वेशन लिखी मानत। आया समझ में? अब कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। कोई पूछ, कोई डाउट है तो पूछ लो, क्योंकि अगला टॉरिसेली है, छोटा सा है, उसको एक मिनट लगेगा। ठीक है? तो ये आपकी बर्नौली इक्वेशन है। कोई डाउट है इसमें तो पूछ लो। ओके देखो नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में।
टॉरिसेली थ्योरम। लेकिन उसके आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं तुम्हें रिवाइज करा दूँ। याद है इस चैप्टर के शुरुआत में मैंने तुम्हें एक टॉपिक पढ़ाया था कि अगर मान लो आपके पास कोई कंटेनर है और मान लो कि इस कंटेनर में कोई फ्लूइड भरा हुआ है और मान लो कि फ्लूइड की हाइट है एच और मान लो डेंसिटी है रो, और मैं तुम्हें सिखाया था दो जगह प्रेशर निकालना। मान लो मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ पॉइंट वन पे कितना प्रेशर होगा और पॉइंट टू पे कितना प्रेशर होगा। देखो मान लो कि ऊपर एटमॉस्फेयर है तो एटमॉस्फेयर के कारण क्या होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। याद रखना पॉइंट नंबर वन पे कितना प्रेशर होगा, पी नॉट, क्योंकि पॉइंट नंबर वन के ऊपर कोई फ्लूइड नहीं है। पॉइंट नंबर वन के ऊपर क्या है, एयर, तो खाली एयर का प्रेशर। लेकिन पॉइंट नंबर टू पे आपके दो प्रेशर होंगे। देखो एक तो पॉइंट नंबर टू पे एच हाइट तक फ्लूइड भरा हुआ है, तो याद रखना फ्लूइड का प्रेशर कितना होगा। देखो कैसे लिख रहा हूँ, हाइट कितनी है इंटू डेंसिटी कितनी है इंटू जी प्लस ऊपर एयर का कितना आ जाएगा पी नॉट. इस कंसेप्ट को हमेशा याद रखना। फ्लूइड के टॉप सरफेस पे पी नॉट, क्योंकि फ्लूइड के ऊपर खाली एयर है, लेकिन जो बेस है वहाँ पे कितना होगा, एयर का भी होगा और इस फ्लूइड का भी होगा, मतलब H rho G plus P naught. ठीक है, तो बस अब लिखो अपनी कॉपी में, नेक्स्ट लिखो topic, velocity of efflux. Velocity of efflux, या फिर कई लोग इसको टॉरिसेली थ्योरम भी बोलते हैं, T O double R I C E double L I, Torricelli theorem. अब देखो ये टॉरिसेली थ्योरम बोलती क्या है, सब समझना बहुत आसान है। मान लो कि आपके पास ये एक बहुत बड़ा कंटेनर है, ठीक है, और मान लो कि इस कंटेनर में आपका फ्लूइड भरा हुआ है। आपके पास एक बहुत बड़ा कंटेनर है, बहुत बड़ा कंटेनर है, और मान लो कि इस कंटेनर में एच हाइट तक फ्लूइड भरा हुआ है। मान लो ऊपर का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो है ए वन, और मान लो कि यहाँ पे नीचे ही नीचे मैंने एक होल दिया, मान लो इस होल का एरिया है ए टू, और मुझे ये पता करना है कि अगर मैं इस होल को खोल दूँ तो बताओ यहाँ से फ्लूइड किस Velocity से बाहर निकलेगा। मेरा क्वेश्चन क्या है कि मान लो कि मैं इस होल को खोल दूँ तो बताओ यहाँ से फ्लूइड किस Velocity से बाहर निकलेगा। देखो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, अब तुम सब समझना, से समझना। सपोज करो कि ये वाली हाइट मैंने जीरो ले ली, मान लो मैंने एक पॉइंट यहाँ लिया पॉइंट नंबर वन, और मान लो मैंने एक पॉइंट यहाँ लिया पॉइंट नंबर टू। मान लो पॉइंट नंबर वन है वो भी एच हाइट पे और पॉइंट नंबर टू है वो भी एच हाइट पे। तो अपन पॉइंट नंबर वन और पॉइंट नंबर टू पे बर्नौली पुट करते हैं। कैसे पुट करेंगे देखो, पहले आप सिंपल बर्नौली इक्वेशन लिखो, P one plus half rho V one square plus rho G H one equal to P two plus half rho V two square plus rho g H two. अभी मैंने तुम्हें बताया बर्नौली इक्वेशन। अब देखो अपन क्या करते हैं, अपन इसमें वैल्यू पुट करना चालू करते हैं। देखो कैसे करेंगे, अब तुम सब ध्यान से देखना। पहले अपन पुट करते P1। अब खुद मुझे बताओ, पॉइंट नंबर वन के ऊपर एच हाइट तक फ्लूइड है और ऊपर एटमॉस्फेयर है, तो P1 कितना हो जाएगा? P naught plus H rho g, क्योंकि पॉइंट नंबर वन के ऊपर फ्लूइड भी है और ऊपर एटमॉस्फेयर भी है, plus half rho V one square. मान लो यहाँ Velocity है we one plus, और अभी मैंने बताया देखो पॉइंट नंबर वन जमीन से कितना ऊपर है एच, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? रो जी एच हो गया। तो रो जी एच वन की जगह ये आ गया, हाफ रो we one की जगह ये आ गया और पी वन की जगह ये आ गया, इक्वल टू अपन पी टू निकालते हैं। अब खुद मुझे बताओ, देखो ये पॉइंट नंबर टू है, पॉइंट नंबर टू के ऊपर खाली क्या है? एयर, ऊपर कोई फ्लूइड तो है ही नहीं, तो पी टू कितना हो जाएगा? P naught plus half rho V two square की जगह half rho V two square, और पॉइंट नंबर टू भी जमीन से कितना ऊपर है? एच, तो यहाँ पे भी कितना आ जाएगा? रो जी एच। ठीक है, अब तुम ध्यान से देखना, रो जी एच से रो जी एच गया, पी नॉट से पी नॉट गया, कोई डाउट तो नहीं है। इधर रो जी एच से रो जी एच गया, पी नॉट से पी नॉट गया, तो आपकी क्या इक्वेशन बनी? H rho g plus half rho V one square equal to half rho V two square. और ध्यान से देखो, रो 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 भी चला गया, तीनों जगह कॉमन है। आप एलसीएम लो तो आपकी इक्वेशन आ जाएगी two g H plus V one square equal to V two square. लिख लो अपनी कॉपी में एक बार इसको, लिख लो। और इसमें अब तक कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। बस दो स्टेप और बाकी है, टाइम थोड़ा कम है अपनी क्लास में, लिख लो और आप कोई डाउट है तो पूछो। दो क्या एक स्टेप और बाकी है, फिर अपना आंसर आ जाएगा। मानक कोई डाउट है तो पूछ, यश टोरिसेली में कोई भी डाउट है तो पूछो कि सर आपने P1 कैसे लिखा, सर आपने P2 कैसे लिखा, डाउट है तो पूछो। बस मैंने बर्नौली थ्योरम लिखी और उसमें वैल्यू पुट करना चालू किया। तो एक पॉइंट नंबर वन यहाँ पे, तो वन के ऊपर एच हाइट तक तो फ्लूइड है, तो एच रो जी उसका, ऊपर एयर है पी नॉट उसका। पर P2 में खाली पी नॉट आएगा, क्यों? क्योंकि पॉइंट नंबर टू के ऊपर तो खाली एयर है, पानी तो है ही नहीं, तो खाली पी नॉट, और दोनों की हाइट सेम है, तो रो जी एच से रो जी एच गया। तो वैसे तो आपका यही आंसर है, लेकिन याद रखना, सपोज करो कि आपका जो A1 है, मान लो कि वो A2 से बहुत बड़ा है, है ना। जैसे मान लो मैं तुम्हें एक एग्जांपल दूं, मान लो मैं अगर तुम्हें पूछूँ कि एक इतनी बड़ी टंकी है, बहुत बड़ी टंकी है, वो पूरी फ्लूइड से भरी हुई है, और मान लो कि इसके नीचे एक बहुत छोटा सा होल है, तो अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि अगर मैं इस होल को ओपन कर दूँ तो यहाँ से तो आपको पानी निकलते हुए दिखेगा, लेकिन अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि क्या, क्या तुम्हें कंटेनर का पानी मूव करते हुए दिखेगा क्या? नहीं दिखेगा। अगर मान लो कि आपका जो ऊपर वाला एरिया है A1, मान लो वो वाला एरिया नीचे वाले एरिया से बहुत बड़ा है, मान लो नीचे वाला एरिया होल का A2 और मान लो ये वाला एरिया A1, तो अगर ऊपर वाला एरिया A2 से बहुत बड़ा है तो यहाँ पे जो फ्लूइड निकल रहा है वो तो आपको दिखेगा, लेकिन अंदर जो Velocity है वो करीबन करीबन कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि कंटेनर इतना बड़ा है आपको अंदर वाला पानी मूव करता हुआ दिखेगा ही नहीं, लेकिन इस होल से पानी जरूर दिखेगा। तो इसमें मान लो कि आपका A1 A2 से बहुत बड़ा है तो अपन V1 को क्या पुट कर सकते हैं, जीरो। V1 मतलब अंदर वाली Velocity, तो आपका V2 कितना बच जाएगा, आपका V2 बच जाएगा रूट टू जी एच। ये आपका फाइनल आंसर है। वैसे तो ये आपका फाइनल आंसर है, लेकिन अगर मान लो आपका एरिया बहुत बड़ा है तो आप V1 को जीरो पुट कर सकते हो, तो आपका V2 कितना आ जाएगा, रूट टू जी एच। ठीक है, लिख लो। अब कोई डाउट है तो पूछो, इसके साथ तुम्हारा टॉरिसेली खत्म होता है। कोई भी डाउट है अब तो पूछो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो दोनों लिख लेना, है ना, अपना एक दो क्लास में चैप्टर खत्म हो जाएगा। ठीक है, कोई डाउट है तो पूछ लेना, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे। ठीक है।